दोस्तों, पीपल के पत्तों से पति का वशीकरण या आप किसी का भी वशीकरण कर सकते हैं। अगर पति घर में कलेश करता है, तब पत्नी को चाहिए कि घर की सुख शांति के लिए पीपल के पत्तों का प्रयोग करके उसका वशीकरण कर सकती हैं। ये अचूक वशीकरण है। या घर में कोई भी सदस्य घर के विपरीत चलता है या गलत रास्ते पर चल रहा है तो उसका वशीकरण कर सकते हैं, परंतु इसका कभी भी गलत प्रयोग नहीं करना चाहिए। ऐसे जो है हमेशा सद्भावना से करना चाहिए, क्योंकि पीपल के पेड़ में स्वयं नारायण लक्ष्मी का वास होता है। स्वयं ब्रह्मा विष्णु महेश पीपल के वृक्ष में निवास करते हैं। पीपल को सभी वृक्षों में श्रेष्ठ और ब्रह्म स्वरूप माना गया है। दोस्तों, इसका प्रयोग शुक्रवार के दिन करना है। अगर स्त्री अपने पति को वश में करना चाहती है, अगर आप भी किसी का वशीकरण करना चाहते हैं, शत्रु का वशीकरण या किसी मित्र का वशीकरण, जिससे आपको कार्य सिद्धि हो, इसका गलत प्रयोग ना करते हुए सद्भावना से अपने मन को साफ पवित्र रखें और शुक्रवार के दिन इसे दिन के समय करना है, सूर्य अस्त के बाद में इसका प्रयोग नहीं कर सकते। दोस्तों, इसमें करना यह है कि पीपल के पेड़ के पास जाकर के सबसे पहले पीपल को नमस्कार करना है और नमस्कार करके प्रार्थना करनी है कि हे पीपल देवता, हे ब्रह्म स्वरूप, हम जो वशीकरण के लिए जिस इंसान का वशीकरण करना चाहते हैं उसका नाम लें। जैसे स्त्री पति के वशीकरण के लिए पति का नाम ले कि हम पति का वशीकरण करना चाहते हैं, आप हमारे कार्य को सिद्ध करें, हम सद्भावना से कर रहे हैं, इसका गलत प्रयोग नहीं करेंगे। ये प्रार्थना करते हुए पीपल के पत्ते लेने हैं। ध्यान रखें, पीपल के पत्ते सूखे या पीले नहीं होने चाहिए, हरे पत्ते लें, सात पत्ते लेने हैं और सात पत्तों को धोकर के एक लाल धागे के द्वारा एक माला सी बना लेनी है और वहीं पर बैठ कर के रोली या कुमकुम या लाल चंदन गंगा जल में घोल करके एक घोल तैयार करना है और पीपल के पत्तों पर उस व्यक्ति का नाम लिखना है। हर पत्ते पर नाम लिख करके फिर पीपल के नीचे एक दीपक भी जला देवें और पीपल से प्रार्थना करते हुए सात बार उस व्यक्ति का नाम लेकर के पत्तों पर फूंक मार करके पीपल के।